अच्छ साहस सरोकार यह यात्रा होनी है पैदल मार्च यात्रा हम करेंगे और हम अपनी समझ जन्ता से यही हार जो बिंती कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा संध्या में सभी लोग वहां पे पहुंच कर इस त्यात्रा को सफल बनाएं और इसके लिए धन्यवाद और मैं सबसे पहले मैं 15 अगस् कि सभी देजबासियों को सुबकामनाएं और बधाहियां देना चाहूंगा जैहिंदी परुखबाद में कास्मंच ने निकाली तिरंगा वित्रण यात्रा गुडगाओं देवी मंदे से शिरू हुई तिरंगा यात्रा तिरंगा यात्र में कई समाजिक संगठनोंने लिया हिस्सा तिरंगा वित्रण आत्र का कै जगह पर कीया ग्या जोरधार स्वागत पुरक्षय विवस्था की द्रिष्टी से भारी पुलस पोर्तना और उखबाद विकास मंच ने निकाली तिरंगा वित्रण यात्रा गुर्गाओ देवी मंतिर से शिरू हुई तिरंगा यात्रा तिरंगा यात्रा में कई समाजिक संगचनों ने लिया हिस्सा तिरंगा वित्रण यात्रा का कई जगा पर किया गया जोर्दार स्वागत लगनाउ से पड़ी खबर सामने आ रही है सियम योगी को बंप से उड़ाने के मिली धम्ली अवैद बूचर खाने के खिलाफ पी आई एल से जुड़ा मामला देवेंद्र सिवारी के तरफ से सीम को मिली धम्ली पूरे मामले में आलम बाग थाने में मुकद्वादाच इस खबर में मैं से जब बाद चीट के लिए समधा तफ शादा आप जुड़ चुके शादा आप पूरे मामले की जानकारी चाहेंगे मैं आपको बढ़ा दो कि उस्ताप अदेश के मुकद्वादी योगी अजितनात को जान से मानने की धम्की मिली है अधिन दिवारी है जो उनको धम्की मिली है साथ ही उस पत्र में लिखा हुआ है कि योगी अजितनात को भी साथ जान से मानने की धम्की धिए अब आपको ये भी बता दे कि दिवें दिवारी है बूचा खाने को लेके इन्होंने पी आई एल डाली हुई थी जिसको लेके इनका कहना है कि जान से मानने की धम्की मिली है अब ही पुलिस मामले की जाज कर रही है इससे पहले भी योगी अजितनात को लखनू के थाना शुषान गोल सिटी से धम्की का मुकदमा लिखाये गया था वहां में भी कोई ऐसा आयरेस्टिंग नहीं हुई उसके बाद अभी आलम बाग थाना है जहां पर उनको जान समान बाद की तमकी मिली है यहां भी मुकदमा लिखाये गया है लेकिन वी अभी इसमे गिरफ्तारी नहीं हुई इसका बहुत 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 शुक्रिया है महां से जोड़ने के लिए तमान चानकरी के लिए इस ख़़र पर हमांसर लखना उसम्दत तश्या आप चुड़े थे गां त्यागी मामले पर बढ़ी ख़़र लखना उसे ख़़र सामने आ रही है मलसी स्वाम्य प्रसाद ने बुलस कमिशनर बर किया मानहानी का दाव आलोग सिंग को त्यागी मामलें पे भेजा कानूनी नोटिस त्यागी को विधायक स्टीकर देने की बात कही थी लॉइडा सीपी ने स्टीकर मौहयकरादे की बात कही थी इस ख़बर पे हमाई सब्ज़द वाचीत के लिए समधा था नेतिन चुट चुके हैं अब नए मामले सामने आ गया है तो अबसी स्वामी प्रसाद ने पुलिस कमिशनर पर अब जस तरह से यह आरोप लगाई है तो क्या कहींगे पुलिस कमिशनर है उनको एक लीगल नोटिस देज दिया है कि इसके पहले भी उन्होंने कहा था कि जो भी आरोप शिकान स्यागी के मामले पर मुझ पर लगाए गए है नोईडा पुलिस की तरह से उनके कमिशनर की तरह से यह पूरी तरह से बेबुनियाद है और मैं इस पर लीगल नोटिस भी भेज दिया है और इसकी जानकारी उन्होंने ट्वीट करके दी है उन्होंन जिक्र किया है उन्होंने कहा है कि इंजरी लॉट ऑफ रेपूटेशन और एजब पर सने के नाते जो उनकी उनका जो उनकी जो रेपूटेशन को हनन पहुंचा है उसके लिए उन्होंने बड़े पहमाने पर करीब 10 करोड रुपए का जो हैर्स्मेंट का रकम है उसके पर उन्होंने लगाई है इसके लावा उन्होंने इंजरी टॉर्चर भी हुआ है फिजिकली जो उनकी तरस से नोईडा पुलिस की तरस से उनके पर एलिगेशन्स लगाए गए है उसके वज़े से मेंटली टोर्चर भी हुए हैं और उसको लेकर के mine पाटाव सर्पारेस के साथ तस्तिर को किया गिरफतार बरामद चरस की कीमत लगभग 4 लाग रूपए मुख्विर की सूचिना पर पुलिस के हाथ लगी सफलता फ्रावस्ती से खबर सामने आ अप दोहाना अस्ते तो प्रावेट बस अच्जे से तसकर गिरफार चार सुकराम चरस की साथ तसकर को किया गिरफार वरामत चरस्की की मतलत भग चार्ड लाक रुपे मुझाई जारे